असलाम वालेकुम फ्रेंड्स वेलकम टू लर्न डाट पी की अधिका हमारा M.D.Cat का डिस्कुशन का टापिक है M.D.Cat Points जिसमें Physics के Chapter No.1 मरीज मेंट मेंसे जितने भी ऐसे पॉइंट है जो कि बुक में ने दिये हुए यहां फिर डिफेंट कंसेप्ट से वो निकलते हैं उन तमाम पॉइंट को डिस्कुश करेंगे क्योंकि यह ऐसे पॉइंट होते हैं जो कि किसी भी ऐसे M.C.Q. में जो कि देखने में बहुत इजी होता है जैसे which of the flowing is correct उन में ऐसे पॉइंट अगर दे देते हैं यह जिनकी बड़ा से स्टुड़न्ट कंफूज होते हैं पताने हैं यह सही है यह फिर गलत है तो है जितने भी इंपोर्टन पॉइंट है जो कि M.C.Q. की रियल्टेट इंपोर्टन है आज हो तुमाव पॉइंट हम डिसकस करेंगे सबसे पहले पॉइंट नमबर वन इफ वी डबल दा नमबर आफ वाइब्रेशन इन अमेरिंग टाइम यहां पर सिंपल पेंडूलम के जरीए अगर हम नमबर आफ वाइब्रेशन को डबल कर दें तो जो इज़र आफ तो आपको मैंने बताया भी था कि जब हम टाइम में परसंडेज इरड मालूं करते हैं तो उसका फार्मॉला होता है यह इक्वल तू लिस्ट कॉंट आफ स्टाप वाइब्रेशन फर्स करें 0.1 यह कोई ओड है स्टाप वाइब्रेशन तो यह सिंपल सा अगर आप गोड करेंगे तो जो उनसा इरड है और नमबर आफ वाइब्रेशन है इनका इन्वार्स रिले इसलिए कहते हैं नबणीब्रेशन को ज़्यादा करते है तो इसलिए अगर नबढवाइब्रेशन डबल ओंगी तो इसलिए और हो इसलिए और रड्स होगा से प्रढ़ मीञिक है हैं दे यूनिट क्यू टू बाइब आजी इस एकवल टू एनर्जी जोंट सा यूनिट है क्यू टू ओवर सी इस तरह के बेश्मार एंची को पूर्श जाती हैं लेकिन डिफिकल्ट होते हैं लेकिन आपको एक पैटर्न में लेगा कि आपने किस तरह से इन तमाम को सॉल्ब करना है अब यूनिट क्यू है चार्ज द्वाड़ बैक करेंश तो आपने पड़ा है कि क्यू इस इक्वल टू सी वी किसी पैस्टन से वी वाल्टेज रहें और ट्यू चार्ज हैं चीव रभर है क्यू और वी के यह ज़़ा वाल्टेज मुल्टिप्ले हो डीए क् तो Q divided by V is equal to C, so आपने क्या करना है कि Q scale over C की जगा आपने पुट कर देना है Q over V, हमारे पास जब आप साल करेंगे तो आपके इसली साल होड़ेगा Q over Q A Q से कैंसल होड़ेगा, वो C ब्राबर होता है Q over V, तो यह आप साल करेंगे तो आपके इसली साल होड़ेगा Q V, अब Q V is equal to energy, तो V का फार्मल रहता है जाल पर कुलम्ब, जैसा कि आपने लेक्ट्रोस्ट्रेटिक वर चेप्टर में पढ़ा होगा कि वाल्टे ब्राबर होती है energy divided by charge, यह V के लिए हमने जाल पर कुलम्ब पूट कर दिया, यह कुलम्ब इस कुलम्ब से कट जाएगा, तो हमारे पा सांस आगा क्योवी, और क्योवी में V की बराबर होता है जाल पर कुलम्ब, तो जाल तो जाल तो कुलम्ब कुलम्ब से कैंसल, पीछे रहे जाल जो के नियुमिटर में इकल भी होता है, आप जानते हैं के energy के इन तो जाल, तो जो तर्म है Q स्केट वार्डब सी is equal to energy, यह एक करेक्टर में आपने से माइन रखना है, इस तरह से कोई भी फार्मला हो तो उसे आपने values को पुट करके उसे डराइव करना है, अब इसे भी आपने कैसे प्रूव करना है कि रेशु आप प्लांक्स कॉंसेंट और मूवमेंट अफ इनर्शिय जोंसा है, यह एक्वल टू है मेंट करना है फ्रीक्वेंटि तो प्लांक्स कॉंसेंट है इसका यॉनूट है जोंसेकिंट अफ इनर्शियो आइ एकल टो, मूट कीलोग्रशिय इन दोनों की रेश्यों हो ने चाहिए किसकी अफ्रिक्वेंटि के किलो गराम मूटस क्यार यह आगा के लोगराम मीटर स्क्य जो कि यूनिट है तो जाल है हमारे पास Newton मीटर, Newton बढ़ा बढ़ा है किलो ग्राम मीटर पर सेकंड स्केर, इन से percentage uncertainty की MC की अधियूज बनती हैं, जैसे कि volume of sphere है, उन्दम रेडियस दिया होता है और कहा होता है कि इसमें total volume of square में total uncertainty कितनी होगी, जैसे में percentage uncertainty in radius, उससे multiply करना होत से, तो सबसे पहले volume of sphere is equal to 4 by 3 pi r cube, यह जो यह पाई है, आपने confused नहीं हो ना, इसमें पाई ड्रा किया होगा अपने तरफ से, जो सब volume of sphere है, किसी भी बाल का, किसी फुटो बाल का वो पूट लेता है, तो उसका मतलब sphere ही होता है, इसका volume ग्राबर होता है, 4 by 3 pi r cube, तो surface area of sphere तो वो यह नहीं कहिएगा, surface area of sphere, वो यह जो कहते हैं, किसी बाल का, फुटो बाल का, उसमें uncertainty इतनी है, आपने इसकी परसन टोटल uncertainty बतानी है, in surface area यह पिर volume of sphere, तो surface area of sphere is equal to 4 pi r square, आपने यह बात में रखनी है, कि surface area का क्या formula है, फिर volume of cylinder is equal to pi d square L over 4, उसने बताय होता है, कि radius यह diameter, क्योंकि diameter और radius का अपस में exact तालू के आपको पता होगा, उसे length और radius की बता ही होती है, और कहा होता है, कि volume of cylinder में uncertainty मालम करें, तो अगर आपको इसका formula पता नहीं होगा, आपको नहीं पता D किदर है, L किदर है, फूर्ड किदर है, तो फिर आपको कैसे पता चलेगा, कि volume of cylinder प्लापिड है, पाइड इसकार L लवर 4, तो इसलिए आपको इन फार्मॉलाद का पता होना बहुत जोड़ी है, volume of sphere, surface area of sphere, volume of cylinder, यह तीनों ऐसे फार्मॉलाद जो कि बुक में use हुए है, इसलिए तीनों बहुत ही important है, आप चांद unit की बात करते हैं, जो कि आपको पत नहीं है, तो 1-dine is equal to 10-dine to power of minus 5-nyton, एक dine के अंदर 10-dine to power minus 5-nyton होती है, तो इस मेंसे आपको पूर्चलिए तो 2-dine में कितने होंगे, तो 1-nyton में कितने dine होती है, इसके साह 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 कोई मीरिमट दी होती है, जिसका आउन आता है न्यूतर में, तो आपको कहती है इसका तो पहले आपको solve करनी परती है numerical value तो फिर आपको करना परता है solve उसके बाद उससे convert करना परता है तो अगर आपको यह नहीं पता होगा कर वन डाइन इसके लिए आपको different जगह पर problem है कि यह फिर different academy जाएंगे तो वह आपको पहले बताएंगे नहीं लेकिन पेपर में डाल देंगे फिर mcqs की discussion में बड़े अच्छे तरीके से आपको बताएंगे जैसे आपको एक नहीं चीज़ पता लगी है इसलिए आपको mdkr session में इन चीज़ों का बताना बहुत ज़िज़रूरी है से आपको पता हुता है इसलिए इसलिए माइक्रो ब्राबरो देंट इस पार मानस जिक्स के सब्सक्राइब। था याद राखने हैं कि डिस्टेन्स और प्रिफिक्स नहें थारवान वर्णस सब्सक्राइब। युक्तふふils बिल्सक्राइब। जो यूद सैंक फरता है याowa कि वहाँ कोई से सब्सक्राइब। या था सर्कम्रम्राइब। था эта तो इसे हम different situation में change करते हैं प्रफिक्स को एक और दूसरे से कभी multiply कर रहे होते हैं पूछ रहे हैं किसके ब्रबर आएगा एक और दूसरे करते हैं जैसे के फ़र्द करें एक्टो को डबाइड़ करते हैं एक्टो के साथ पर उता हैं कौन सा प्रफिक्स आएगा तो इस तरह से different type के M series बनते हैं अब हम्टो टेंड़ इस पर माइड़ 15 माइड़ 18 ऊपर डाइगा प्लस 18 तो एक किलो के रबड़ा देगा इस तरह से different type के point दो कि आपके mind में होना बहुत जरूरी है वन सेकंड में कितने year होंगे एक year में कितने second है यह तो निकालना इसान है 325 में एक साल में कितने दिन होते हैं 600 65 दिन होते हैं उसे multiply कर देए 24 से मजीद multiply कर देए और से और से मिल्ट में तो इस तरह से one year में कितने second है जिसे second हैं उसको तुमाम रखम को divided कर देए one के साथ यह तो आपके पास आड़ेगा एक सेकंड में कितने year आते हैं यह प्रॉक्सिमेली 3.1 में में पर मैंस एट होता है एक यार्ड के अंदर एक मिट्राइब होता है